बिग बॉस से बाहर आने के बाद से अब्दू रोजिक और MC स्टेन अपने जगरे को लेकर सुर्खियों में थे। अब्दू की टीम ने एक बयान जारी कर MC स्टेन और उनकी टीम पर दुर्व्यवार करने, गाली देने और उनकी अंदेखी करने का आरोप लगाया था। अब ऐसा लगता है कि MC स्टेन और अब्दू रोजिक ने सभी मतभेदों को सुलजा लिया है और अच्छे दोस्त बन गए हैं। अब्दू रोजिक और MC स्टेन के पैच अप की खबरों ने दोनों के फैंस को खुश कर दिया है। अब्दू रोजिक द्वारा MC के लाइफ कॉंसर्ट की फोटो इंस्टाग्राम पर शेर करने के बाद सुर्खियां बटोने लगी है। दरसल MC स्टेन इड मनाने के लिए दुबई गए थे। वह सनी लियोनी के साथ यूई में भी पर्फॉर्म कर रही थे। अब्दू रोजिक ने MC स्टेन के इसी संगीत कारेकरम का एक विडियो शेर किया है। प्रशनसकों ने उन्हें और MC स्टेन को लाइफ सेशन में एक साथ देखा। हालां की MC स्टेन की ओर से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। अब्दू ने अपने लाइफ सेशन में स्टेन की पर्फॉर्मेंस का विडियो भी शेर किया है। अब्दू की स्टोरी देखकर सभी प्रशनसक सोच रही है कि क्या दोनों के बीच का जगड़ा शांत हो गया है या दोनों की कोल्ड वार अभी भी जारी है। दोस्तों, MC स्टेन और अब्दू रोजिक के बारे में आपकी क्या राई है हमें कॉमेंट करके जरूर बताईए। और ऐसी ही दिल्चस्त खबरे जानने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।